नमस्कार दोस्तों, मैं अमित आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल Poultry Knowledge पे स्वागत है। और दोस्त, ये देख के आप ऐसा नहीं समझे कि कोई जादू मैं दिखाने वाला हूँ। ये एक्चुअली शेड का डिसइंफेक्टेंट होगा और ये बहुत ही पुराना ज़माने का एक तरीका है, तो इसको आप इस्तेमाल कर सकते हो क्योंकि बहुत सारे फार्मर्स जो है वो छोटा फार्मिंग करते हैं, तो उसके लिए ये जो सिस्टम है, स्मोकिंग का जो सिस्टम है वो, वो ख़रीदने का उतना ज़्यादा पैसा नहीं है, तो वो ये इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैं यही आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूँ इससे किस तरह से स्मोक किया जाता है। सबसे पहले मैं मटेरियल्स आपको एक बार दिखा देता हूँ। और दोस्त, ये बोतल में जो है ये है फॉर्मलिन और ये है पोटासियम परमैंगनेट और ये है एक मिट्टी का मटका। तो दोस्त, इसको मैं इस्तेमाल करके आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से एक शेड को पूरी तरह से डिसइंफेक्टेंट किया जाता है, क्योंकि बहुत सारे फार्मर्स क्या कमेंट करता है कि हर लॉट में एक एक बीमारी जो आ रहा है, मतलब सेम बीमारी हर लॉट में आ रहा है। और दोस्त, बहुत सारे ऐसा भी देखने के लिए मिलता है कि शेड का व्हाइट वॉश एकदम शानदार तरीका से करता है, लेकिन ऊपर का जो शेड है, शेड का जो छत है, उसको ठीक तरह से क्लीन नहीं करता। और दोस्त, हम लोग जो डिसइंफेक्टेंट स्प्रे करते हैं, वो जो स्प्रे है वो मतलब शेड का जो हर कोना है वहाँ पे पहुँच नहीं सकता। तो आपको ये जो स्मोकिंग है, स्मोकिंग एक बार करना चाहिए, हर लॉट में नहीं तो दो तीन लॉट छोड़ के एक बार करना चाहिए। क्योंकि मान लीजिए कि हम लोग जो स्प्रे कर रहे हैं तो वो जो शेड का जो छत है, लकड़ी का ऊपर साइड है, खंबे का उस साइड है, तो यहाँ पे ठीक तरह से पहुँच नहीं सकता। तो जो जार्म है, जो वायरस है, जो बैक्टीरिया है, वो तो दिन ब दिन रह ही जा रहा है। तो इसका चलते आपका शेड का जो रिजल्ट है वो ख़राब हो सकता है। तो दोस्तों चलिए इसको किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है एक बार दिखा देता हूँ। और दोस्तों एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप एंड तक देखिए, जाके आपको पूरा पता चले इसके इस्तेमाल। और दोस्त ये इस्तेमाल करने से पहले ये चारों ओर जो ऊपर साइड नीचे साइड जो पर्दा है इसको प्रॉपर आपको गिराना चाहिए, मतलब कोई छेद नहीं रहना चाहिए। चलिए दोस्त, मैं पर्दा को गिरा के आपके साथ फिर बात करता हूँ। तो दोस्त पर्दा को गिरा के मैं फिर से हाजिर हो गया। और दोस्त मैं आपको ये बताऊंगा कि पर्दा को क्यों गिराना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे फार्मर्स ये भी कमेंट कर सकते हैं कि पर्दा को गिरा के ही क्यों करना चाहिए। एक्चुअली ये जो स्मोक है, अगर मान लीजिए कि पर्दा को आप ओपन करके स्मोक कर रहे हो तो बाहर से अगर हवा आएगा तो ये जो स्मोक है तुरंत बाहर चला जाएगा। तो इसको फार्म के अंदर थोड़ा सा जमा के रखना है, जाके अंदर का जो जार्म है, जो वायरस है, जो बैक्टीरिया है, वो जाके ख़त्म हो जाए। इस्तेमाल करने का जो तरीका है एकदम प्रॉपर करके आप एक मटका और उसके साथ पोटासियम को रख दीजिए। और दोस्तों पोटासियम का जो डोजेज है एक बार बता देता हूँ, ये मैं थाउजेंड स्क्वायर फीट के हिसाब से 600 ग्राम करके हिसाब से मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। मतलब मेरा जो अभी ये जो शेड है 2000 स्क्वायर फीट शेड है, तो 1200 ग्राम मतलब एक किलो 200 ग्राम के हिसाब से मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। और दोस्त यहाँ पे एक ठो रख दिया, और यहाँ पे एक ठो रख दिया। और दोस्त आपको थोड़ा सा सावधानी बरतना चाहिए कि मटका जो है वो थोड़ा सा टेम्परेचर आ सकता है, तो इसको आप हाथ मत लगाइए, या तो फिर कोई ग्लाव्स देखिए आप इस्तेमाल कीजिए, या तो फिर पेपर को आप उठा के डायरेक्ट उसके अंदर दे सकते हो। तो मैं इस तरह से करने वाला हूँ। और दोस्त और एक बात मैं आपको बता देता हूँ, इसका इस्तेमाल करने का जो तरीका है, आप पहले एंडिंग में, मतलब जो एंड पॉइंट फार्म है वहाँ से आप इसको स्टार्ट कीजिए। क्योंकि मान लीजिए कि आपने जो जो गेट है, गेट के साइड में जो है उसको आपने स्टार्ट कर दिया धुआं, तो आप उसके बाद ये जो करेंगे और इसके बाद ये जो करेंगे, उस वक्त फार्म के अंदर पूरा धुआं भर जाएगा, तो आपको बाहर जाने में थोड़ा सा परेशानी आ सकता है। तो मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि कोई अगर इसको इस्तेमाल कर रहे हो तो डेफिनेटली उसको एंडिंग से, मतलब वहाँ पे देख के चले आइए, वहाँ धुआं बनने दीजिए और उसके बाद यहाँ पे दीजिए, उसके बाद वहाँ पे दे के आप बाहर निकल जाइए। तो इस तरह से आपको इस्तेमाल करना चाहिए। चलिए मैं इसको दिखा देता हूँ। तो दोस्त इसको हाथ मत लगाइए, आप ऊपर से इसको दे दीजिए। हो गया दोस्त। और आप देख पा रहे हैं कि मतलब किस तरह से ये, और दोस्त आप देख पा रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पे धुआं हो रहा है और आप देख पा रहे हैं कि पूरा भर जा रहा है। और इसके साथ जैसे कि फॉर्मालिन है तो फॉर्मालिन का धुआं पूरा सेड पे मतलब छा जाएगा, तो उसमें जो बैक्टीरिया जो वायरस है पूरा ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्त यहाँ पे चलिए, यहाँ पे स्मेल थोड़ा सा ज़्यादा ही आ रहा है और यहाँ पे भी एक बार कर देता हूँ इसको। चले जाइए दोस्त, आप देख पा रहे हैं कि कोई आपको ज़्यादा मैकेनिज्म का दरकार नहीं है, इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो। पूरा शेड आप देख पा रहे हैं धीरे धीरे भर जा रहा है। और यहाँ पे एक तो है, इसको मैं देने के बाद ही तुरंत बाहर निकल जाऊंगा, क्योंकि फार्म के अंदर मैं एक घंटा दो घंटा तक यहाँ पे घुस ही नहीं सकता, क्योंकि आप देख पा रहे हैं कि ऊपर से धीरे धीरे जो धुआं है वो छा रहा है ऊपर से। तो दोस्त यहाँ पे जो और एक तो है इसको इस्तेमाल कर देता हूँ। तो दोस्त आप देख पा रहे हैं कि स्मोकी ऑलरेडी हो गया और ये जो काम करता है ये बहुत ही बढ़िया करता है। चले चलिए मैं बाहर जाता हूँ एक बार, क्योंकि फार्म के अंदर बहुत ही जो फॉर्मेलिन है उसका स्मेल छा रहा है। तो दोस्त इसी के साथ समाप्त करता हूँ ये वाला वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जाके हर poultry farm को मेरा सूचना मिल सके, उसका लाभ हो सके। धन्यवाद।